Hello friends, जय हिंद, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, haryana Police Constable की जो नई भर्ती है उसको लेकर बड़ी खबर आई है। जी हाँ दोस्तों, भर्ती का जो नोटिफिकेशन है बहुत जल्द आपके बीच में आने वाला है और जो नए संशोधित नियम है वो भी सरकार ने पास कर दिए हैं और ऑफिशियल जो नए रिक्रूटमेंट के नियम रहेंगे, संशोधित जो नियम है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न में आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा, कौन-कौन से सब्जेक्ट के क्वेश्चन आएंगे, वो सारी चीजें यहाँ पे पास हो चुकी हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज को पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करें कट ऑफ का इंतजार आप कर रहे होंगे, कट ऑफ कितनी जा सकती है, तो हमने स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो कल ही आपको बना के दी है यूट्यूब पे, तो आप उसको जाके देख सकते हो कि कितने नंबर वाले बच्चे यहाँ पे फिजिकल के लिए बुलाए जाएंगे। ठीक है, तो एक डिटेल एनालिसिस आपको दिया है ऑथेंटिक डाटा के साथ, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जरूर देखिए। अगर आपके नंबर कम है या आपके नंबर कितने भी हों, आपको कट ऑफ का अगर सही एनालाइज करना है और सही कट ऑफ को पता करना है तो आप उस वीडियो को जरूर देखिए। दोस्तों, इसके अलावा आप आरपीएफ कांस्टेबल की अगर तैयारी करना चाह रहे हैं तो हमारे चैनल पे मैथ और रीजनिंग की क्लासेस आज से शुरू हो रही हैं। डेली शाम को 8 बजे क्लास रहेगी। तो अगर आप आरपीएफ की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे कांस्टेबल या एसआई, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस, प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आज से क्लासेस शुरू हो जाएंगी। ठीक है, तो एक बात तो आप जानते हैं कि haryana police में अगर मेल की बात करें तो 5000 पद यहाँ पे आने वाले हैं और फीमेल की बात करें तो दोस्तों 1000 पद यहाँ पे आने वाले हैं। कुल मिला के 6000 पदों पर ये वैकेंसियां मिलेंगी। अगर बात करें दोस्तों कि कौन इस फॉर्म को भर पाएगा, सबसे पहला डाउट तो यही है कि कौन भर पाएगा। तो अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो दोस्तों यहां पे आपका 12वीं पास होना जरूरी है। सबसे पहली बात तो यह है कि 12वीं पास होना जरूरी है। इसके अलावा आपने सीईटी, बहुत सारे बच्चों के, अ, कमेंट आ रहे थे कि सर मैंने सीईटी नहीं दिया है, क्या मैं भर पाऊंगा? नहीं भर पाओगे। आपका सीईटी ग्रुप सी जो आपने अभी दिया था, पिछले साल जो हुआ था, वो आपने दिया होना चाहिए और साथ ही साथ आपका क्वालिफाई होना चाहिए। अगर आप सीईटी में नहीं बैठे थे या आपका सीईटी ग्रुप सी क्वालिफाई नहीं है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। बहुत सारे बच्चे डाउट करते हैं, कमेंट करते हैं कि सर मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूं, अभी अभी मैंने 12वीं पास की है, अभी 18 साल मैंने पार की है, तो क्या मैं पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म भर पाऊंगा? नहीं भर पाओगे भैया। आप अगली सीईटी का इंतजार कीजिए, अगले सीईटी में और भी पद आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन इसके लिए एलिजिबिलिटी यही है कि कम से कम आपका 12वीं पास होना जरूरी है और सीईटी ग्रुप सी, ठीक है, इस एग्जाम में आपका बैठना जरूरी है और इसको आपका पास होना जरूरी है, तो ही आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। दूसरा यह है कि फिजिकल के लिए दोस्तों आप जानते हैं पीएसटी के लिए लगभग लगभग 10 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा, तो मिनिमम 60,000 बच्चे तो यहाँ पे फिजिकल के लिए बुलाए ही जाएंगे। हो सकता है कि ये डाटा 15 गुना पे चला जाए तो 90,000 बच्चे भी यहाँ पे बुला सकते हैं। तो पहली चीज तो है कि कौन इस फॉर्म को भर पाएगा, ये आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा।
बात करें दोस्तों एज लिमिट, तो एज लिमिट को भी थोड़ा सा डाउट है, तो मैं आपको बता जाऊंगा कि जनरल कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो नॉर्मल जो उम्र होती है 18 से 25 होती है haryana police में, लेकिन आप जानते हैं कि 3 साल का यहाँ पे रिलैक्सेशन मिल चुका है, तो जो बच्चा जनरल कैटेगरी में है 18 से 28 साल तक इस फॉर्म को भर पाएगा। ऐसे ओबीसी की बात करें, बीसीबी बीसीए की बात है, तो आप 18 से लेके 28 साल तक इस फॉर्म को भर पाएंगे, लेकिन 3 साल का रिलैक्सेशन मिल चुका है तो आप 31 साल के होंगे तो भी आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। इसी प्रकार बात करें एससी में तो आप भर पाएंगे 18 से 30 साल और आप भर पाएंगे 18 से 33 साल। मतलब कहने का यह है कि जो बच्चा ग्रुप सी क्वालिफाई है और 12वीं पास है, अगर उसकी उम्र 18 से 28 साल है जनरल कैटेगरी में तो इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएगा। इसी प्रकार ओबीसी वाला 31 साल तक और एससी वाला 33 साल तक इस फॉर्म को भर पाएगा, क्योंकि 3 साल के रिलैक्सेशन मुख्यमंत्री साहब ने ऑलरेडी आपको दे दी है। तो ये एक बहुत बड़ा फायदा उन बच्चों के लिए जो सीईटी क्वालिफाई थे लेकिन उम्र को लेकर यहाँ पे दिक्कत हो सकती थी, तो वो दिक्कत आपकी पहले ही खत्म हो चुकी है। 3 साल का रिलैक्सेशन इसमें आपको मिलेगा दोस्तों, ठीक है। तो आज की जो बड़ी अपडेट है वो ये है दोस्तों, आप सामने देख लीजिए। यहां पे आप देखिए haryana police के 6000 पदों की भर्ती का रास्ता साफ हो चुका है। सरकार ने संशोधित नियम अधिसूचित जारी कर दिए हैं। अब होगा क्या दोस्तों कि 1000 पद फीमेल के हैं, 5000 ये आपको बताया हुआ है, काफी दिनों से चला हुआ है। भर्ती के पहले आपका फिजिकल मेडिकल यानी पीएमटी होगा, उसके बाद पीएसटी यानी रनिंग होगी, ठीक है। और उम्मीदवारों को केवल 2024 में व्यक्ति पदों के लिए ही मिलेगी भर्ती के लिए। पहले ये आप जानते हैं रिटर्न एग्जाम होगा 94.5 का, एनसीसी के 3 नंबर मिलेंगे, सोशियो इकोनॉमिक्स के 2.5 नंबर मिलेंगे, <clears throat> ठीक है दोस्तों। यानी अब कुल 100 नंबर इस प्रकार से होंगे, जिसमें 94.5 नंबर का रिटर्न एग्जाम, एनसीसी के 3 नंबर, 2.5 नंबर आपके सोशियो इकोनॉमिक्स के। ये यहां पे संशोधित अधिनियम है जो इसमें लागू किए गए हैं। अब आप देख लीजिए इसमें चीजें क्या क्या है। तो रनिंग में क्या होगा, 2.5 किलोमीटर रनिंग है 12 मिनट में, फीमेल के लिए 1 किलोमीटर रनिंग है 6 मिनट में, और एक्समैन के लिए 1 किलोमीटर रनिंग है 5 मिनट में, ठीक है। इसके अलावा 94.5 का रिटर्न एग्जाम होगा, ये आपको इसमें बताया हुआ है। अच्छा जी, इसके अलावा यहाँ पे डिटेल नोटिफिकेशन भी इन्होंने जारी किया हुआ है, ये आप देख सकते हैं आपके सामने, ठीक है। तो ये एक संशोधित जो नियम है उसका ये पूरा का पूरा डाटा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। इसमें सारी बातें बताई हुई है कि रिक्तियों की प्रतिशतता क्या होगी, एक्समैन के लिए कितना होगा, ओपन कैटेगरी से कितने भरे जाएंगे, ठीक है। इसमें यह भी बात है कि जो सब इंस्पेक्टर के पद आने वाले हैं या आगे भविष्य में अगर एसआई के पद आएंगे तो जितनी वैकेंसी होंगी उसके 50% ही ओपन कैटेगरी में आएंगे, और जितने भी स्पोर्ट्स के तहत ये जो खेलते हैं खिलाड़ी वगैरह, इनको भी उसमें मतलब कोटा मिलेगा, किसमें, ओपन कैटेगरी में, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी इसमें बताई हुई हैं। शारीरिक मापता का बारे में बताया कि भैया फिजिकल क्या क्या होगा आपका, तो ये आपका इसमें डिटेल दिया हुआ है।
जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और ये यहाँ पे आप देख सकते हो रिटन एग्जाम के बारे में बताया हुआ है कि प्रत्येक प्रश्न के अंक समान होंगे। अब इसमें आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा आप देख सकते हो, सामान्य ज्ञान आएगा, साइंस आएगा, करंट अफेयर, रीजनिंग, मैथ, ठीक है। और ये 10% आपको किसके मिलेंगे दोस्तों, कंप्यूटर के मिलेंगे। कंप्यूटर के बेसिक ज्ञान के 10% क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा जी के संबंधित कृषि, पशुपालन, इनसे संबंधित भी आपको क्वेश्चन मिलेंगे। योग्यता की बात करें तो बारहवीं ट्वेल्थ लेवल का पेपर आएगा, जबकि एसआई के लिए दोस्तों आपका ग्रेजुएट लेवल का पेपर रहेगा, ठीक है। और ये आप पासिंग मार्क है कि न्यूनतम आपका 50% पास होना जरूरी है, ठीक है। और ये सारी चीजें आपको बताई हुई हैं एनसीसी के लिए। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिपाही के लिए आपका 12वीं पास और एसआई के लिए दोस्तों आपका ग्रेजुएट पास होना जरूरी है, ठीक है। और ये सोशियो इकोनॉमिक्स के 2.5 नंबर, ये सारी चीजें आपको इसमें बता दी गई हैं। तो वही चीजें जो हमने आपको बताई हैं वही बातें आपको इसमें देखने को मिलेंगी। आगे इंग्लिश में दे दिया गया है सारी चीजें सेम, ठीक है। तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, लेकिन मुख्य बात यह है कि haryana Police Constable की जो भर्ती है अब आपको 10 फरवरी के आसपास आपको मिल जाएगी। हो सकता है 10 फरवरी से पहले आ जाए। तो जो भी बच्चे haryana Police Constable की तैयारी करने में इंटरेस्टेड हैं, ग्रुप सी का एग्जाम जिनका क्वालिफाई है और कट ऑफ मैंने आपको बताई हुई है, एक बार फिर मैं आपको यहीं पे अंदाजा देना अगर चाहना हूं तो आप ये समझ लीजिए कि अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ठीक है, और मेल है, तो अगर आपके 55 के आसपास क्वेश्चन सही हैं, और फीमेल की बात करें तो अगर 52 से लेके 54 क्वेश्चन आपके सही हैं तो डेफिनेटली आपका फिजिकल के लिए कॉल आएगा। ये हमने आपको डिटेल वीडियो प्रोवाइड कर रखी है, आप उसको देख सकते हो, ठीक है। किसी के बहकावे में आपको नहीं आने की आवश्यकता है। कोई कहेगा 60 पे जाएगी, कोई कहेगा 65 पे जाएगी, भैया बहुत ज्यादा कम बच्चे हैं जिनके 60 से ऊपर नंबर हैं, ठीक है। 3,65,000 तो सारे ही बच्चे हैं जो सीटी ग्रुप सी में क्वालिफाई है, ठीक है। तो आप उस चीज पे मत जाइए कि कौन क्या, आप अपने विवेक पे काम कीजिए। हमने दिल्ली पुलिस के ऊपर भी कट ऑफ बताई थी, अगर आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो हमने उसमें भी लोगों ने 70 प्लस बताया था, सत, मतलब ये 72 जाएगी, 75 जाएगी। हमने उसमें बताया था कि 67 के आसपास जनरल कैटेगरी कट ऑफ लग जाएगी आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। और हमने ये बार-बार कहा कि जिनके जनरल कैटेगरी में 62 के आसपास नंबर हैं, आराम से फिजिकल की तैयारी कीजिए, फिजिकल आएगा। अब जो बच्चा फिजिकल की तैयारी कर गया अच्छे से, वो फिजिकल क्वालिफाई कर लिया, और आपने देखा होगा दिल्ली पुलिस में कितने बच्चे फिजिकल में पास हुए, ठीक है। तो यही चीजें मैं आपको यहां पे कह रहा हूं कि अगर आपका स्कोर इस रेंज में है, 55 के आसपास है जनरल कैटेगरी में, तो आप फिजिकल जरूर करिए, फिजिकल आपका जरूर आएगा। आगे आपका रिटन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा कि नहीं जाएगा वो बाद की बातें हैं। अब बहुत सारे बच्चे ये भी कहते हैं कि सर मान लीजिए फिजिकल के लिए तो बुला लिया, फिजिकल हम पास भी कर दें, आगे फिर 4 गुना में नहीं आएगा तो, तो एक बात आप समझिए कि जो मान लीजिए 4 गुना का मतलब क्या है दोस्तों कि भैया 6000 तो पद है और 24,000 बच्चे रिटन एग्जाम में बैठेंगे।
ठीक है, अगर यहां पे दोस्तों 60,000 बच्चों को बुलाया जाता है, मान लीजिए 10 गुना, तो 60,000 में से 20,000 बच्चे फेल होने वाले हैं। बचते हैं कितने दोस्तों? 40,000। अभी जो 40,000 बच्चे हैं दोस्तों, सबके कट ऑफ के बराबर नंबर नहीं है और सबके ही 60 प्लस नंबर नहीं है, अलग अलग नंबर है। किसी के 55 होंगे, किसी के 52 होंगे, किसी के 50 होंगे, किसी के 48 होंगे, किसी के 62 होंगे। तो एक कट ऑफ है वो एवरेज पे तैयार होती है। तो आपको इस चीज को दिमाग से निकाल के अभी अपने फिजिकल की तैयारी करनी है, क्योंकि 4 गुना में कितनी कट ऑफ लगेगी वो बाद की बात है। फिजिकल कौन कर रहा है उस पर डिपेंड कर रहा है। बहुत ज्यादा नंबर लेने वाला बच्चा फिजिकल में फेल हो जाएगा, क्योंकि 2.5 किलोमीटर रनिंग इतनी आसान नहीं है जितनी दिख रही है। ठीक है दोस्तों, तो आप इस चीज को समझिए कि फिजिकल में भी कम से कम 20,000 बच्चे फेल हो जाएंगे, तो बचेंगे 40,000। 40,000 में से 24,000 लेंगे। ठीक है, तो वो बच्चा जिसके मान लीजिए 50 से भी नीचे नंबर है जनरल कैटेगरी में, वो तो फेल होना ही होना है, वो तो वैसे भी नहीं आएगा। ठीक है, तो आप इस चीज को समझिए कि आप बस केवल फिजिकल की तैयारी कीजिए, हो सकता है कि 4 गुना में आपका नंबर आ जाए तो आपके लिए चांस मिल जाएगा। ठीक है, तो इस चीज को समझ के आपको अपना फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। और इंफॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और अगर आप आरपीएफ कांस्टेबल की तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ जुड़ के, तो मैथ और रीजनिंग की क्लासेस शुरू हो जाएंगी आज से। आज शाम को 8 बजे मैं आपके साथ जुड़ूंगा यूट्यूब पे मैथ के प्रैक्टिस सेट के साथ आरपीएफ कांस्टेबल स्पेशल। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लिए। धन्यवाद, जय हिंद।